बिल्डिंग नंबर्स। सो कैसे लर्न करें कि हम कैसे फोर डिजिट के नंबर बनाते हैं। फोर डिजिट या फाइव डिजिट या कितने भी डिजिट के नंबर हमें बिल्ड करने हैं, तो कैसे बनाएंगे? कोई से भी, देखिए यहाँ पे चार बच्चे हैं, इन्होंने रेंडमली कोई से भी चार नंबर अपने मन से उठा लिए हैं, है ना। तो आपको कौन कौन से दिख रहे हैं? Five seven three nine. Okay, तो ये एक फोर डिजिट का नंबर मिलके बन गया, है ना, five thousand seven hundred thirty nine. Okay, अब ये बन गया। मान लीजिए आपको ये बोला जाए कि आप इन फोर डिजिट के नंबर का यूज़ करके एक बिगेस्ट नंबर बनाइए कि जो इन फोर डिजिट के थ्रू आप सबसे बड़ा नंबर बना सकें, है ना, वो कौन सा होगा। तो कैसे आप बिल्ड कर सकते हैं इसको? इसके लिए सबसे पहले इन फोर नंबर्स में से आपको सबसे पहले जो सबसे बिगेस्ट नंबर है, जैसे हमने असेंडिंग डिसेंडिंग पढ़ा था, है ना, तो आपको क्या करना है, डिसेंडिंग वाला नंबर, जैसे कि सबसे बड़ा उससे छोटा, उसके बाद उससे छोटा, उसके बाद उससे छोटा, मतलब सबसे बड़ा सबसे पहले, उसके बाद उससे छोटा, उसके बाद उससे छोटा, सबसे छोटा सबसे लास्ट में। तो आप इस तरीके से उसको जमा लेंगे तो आपका जो है बिल्डिंग नंबर में सबसे बिगेस्ट नंबर बन के तैयार हो जाएगा, you know. और अगर इसका उल्टा मान लीजिए बोला जाए कि सबसे इन फोर नंबर्स का यूज़ करके आप सबसे स्मॉलेस्ट नंबर बनाइए, तो आप क्या करेंगे, असेंडिंग ऑर्डर मीन्स कि सबसे छोटा सबसे पहले, उसके बाद उससे बड़ा, उसके बाद उससे बड़ा नंबर, और सबसे बड़ा नंबर जो था ना, सबसे बिगेस्ट नंबर, वो जाएगा सबसे लास्ट में। ओके, तो आप फिर इसको इजीली कर पाएंगे। लेकिन इसमें भी कुछ कुछ रूल्स होते हैं। मान लीजिए कि आपको सबसे, जैसे आपको लार्जेस्ट नंबर बनाना है तो हमें पता है कि हमें नंबर जो है डिसेंडिंग ऑर्डर में बनाना है, है ना। डिसेंडिंग ऑर्डर में हम जमा देंगे, सबसे बड़ा पहले, उसके बाद उससे छोटा, उसके बाद उससे छोटा, तो हमारा ये जो लार्जेस्ट नंबर है वो बनके तैयार हो जाएगा। और अगर मान लीजिए कि हमें छोटा बनाना है तो हम इसको असेंडिंग ऑर्डर में जमा देंगे कि सबसे छोटा सबसे पहले, उसके बाद उससे बड़ा, उसके बाद उससे बड़ा, सबसे लास्ट में सबसे बड़ा वाला नंबर सबसे लास्ट में हम प्लेस करेंगे। तो हमारा ये फोर डिजिट का नंबर या फाइव डिजिट का नंबर इस तरीके से बन के तैयार हो सकता है। और इसके अलावा भी मान लीजिए कि ज़ीरो होता है यहाँ पे, जैसे वन ज़ीरो थ्री नाइन आपको दिया गया। अब आपको बोला जा रहा है कि आप सबसे पहले इसका बिल्ड कीजिए लार्जेस्ट नंबर, है ना। तो लार्जेस्ट नंबर तो आपको पता है, हम क्या करेंगे, नंबर्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में, मींस कि सबसे बड़ा नंबर कौन सा है यहाँ पे, वन बड़ा है, ज़ीरो बड़ा है, थ्री बड़ा है कि नाइन बड़ा है? यस, नाइन बड़ा है। हमने सबसे पहले नाइन को लिखा। आफ्टर that इसके बाद जो नाइन से छोटा है लेकिन बाकियों से बड़ा है वो कौन सा है? थ्री नंबर, तो हमने थ्री लिखा। इसके बाद कौन सा है? वन नंबर, है ना। और सबसे लास्ट में हमने लिख दिया ज़ीरो। सो आ गया nine thousand three hundred and one. Okay, तो nine thousand three hundred and ten भी कर सकते हैं, ज़ीरो लास्ट में, हाँ nine thousand three hundred ten, ये आ गया हमारा आंसर। अब इसके बाद बोला गया कि आप इन्हीं फोर डिजिट्स का यूज़ करके सबसे स्मॉलेस्ट नंबर बनाइए, जितना स्मॉल आप बना सके। तो हम क्या करेंगे, अधिकतर बच्चे क्या करते हैं इसमें ज़ीरो पहले लगा देते हैं, कहते हैं ज़ीरो प्लेस वैल्यू में आ जाएगा तो ज़ीरो तो कुछ होता ही नहीं है, तो हमारा जो डिजिट है वो तो सिक्स हंड्रेड का बन जाएगा, है ना। लेकिन वो गलत है, आपको ज़ीरो नंबर सेकंड प्लेस पे ही लगाना है, आप फर्स्ट प्लेस पे ज़ीरो नहीं लगा सकते क्योंकि फर्स्ट प्लेस पे ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं रहती है ना। इसलिए जब भी आप स्मॉलेस्ट नंबर बनाएंगे ज़ीरो को आप फर्स्ट पोजीशन पे कभी नहीं रखेंगे। ओके, तो इसको आपको क्या करना है, फर्स्ट पोजीशन में ना रख के सेकंड पोजीशन पे आप कर देंगे, तब भी आप स्मॉलर नंबर बना सकते हैं। तो अब हम देखेंगे कि इसमें स्मॉल नंबर कौन सा है, ज़ीरो को नहीं लेना, सो ज़ीरो के अलावा कौन सा है, it's one, तो वन ले लेंगे। इसके बाद ज़ीरो सेकेंड डिजिट पे, तो ये ऑलरेडी दिख रहा है आपको ज़ीरो, इसके बाद थ्री, इसके बाद नाइन, तो हमारा आंसर आ जाएगा स्मॉलेस्ट नंबर का वन थाउजेंड थर्टी नाइन। तो ये स्मॉलेस्ट नंबर बन गया है ना। ज़ीरो नंबर को कभी भी फर्स्ट नंबर पे आपको नहीं लिखना है, आप हमेशा उसको सेकंड पोजीशन पे लिखेंगे। तो इसको इस तरीके से हमने डन कर लिया है। ओके, तो अब आप सीख चुके हैं कि आपको अगर स्मॉलर नंबर बनाना है तो आप उनकी वैल्यू के हिसाब से उनको अरेंज कर लेंगे असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में। ओके, तो एक बार और मैं बता देती हूँ कि लार्जेस्ट नंबर बनाने के लिए डिसेंडिंग ऑर्डर और स्मॉलेस्ट नंबर बनाने के लिए असेंडिंग ऑर्डर का हमें यूज़ करना है। ओके, नंबर को असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें जमा लेना है। उसके बाद हम इसको सॉल्व कर लेंगे इजीली। सो, तब तक के लिए इसको ट्राई करेंगे बच्चों।